नमस्कार, मैं Amarendra Tiwari all time public India पर आप सभी का स्वागत करता हूँ। दोस्तों, हम में से बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिसको कि 22 से 29 तारीख तक जो स्वास्थ्य सुरक्षा सप्ताह जिसका नाम दिया गया है, कुछ लोग इसे मिनी लॉकडाउन भी कह रहे हैं, कुछ लोग कह रहे हैं कि सर भीड़ भाड़ घटी है, कुछ जगहों से रिपोर्ट आ रही है कि कुछ भीड़ भाड़ घटी है, कुछ जगहों से रिपोर्ट आ रही है कि मेन रोड पर तो भीड़ घटी है लेकिन गली मोहल्ले में भीड़ नहीं घटी है। अब ऐसे में सवाल यह उठता है कि जब सरकार अपने सिरे से प्रयास कर रही है, जिस तरीके से 21 अप्रैल तक कोरोना के 24-25 हजार केसेस का आकलन था, उससे ज़्यादा संक्रमण के केसेस निकला और राज्य में एक लाख बहत्तर हजार केसेस संक्रमण के आए हैं और डबलिंग रेट ऐसे में इकतीस पॉइंट छः जीरो है। तो क्या यह डबलिंग रेट अगले 31 दिनों में 31 दिनों में डबल जब होगा तो ये आंकड़ा 3 लाख से पार हो जाएगा। यानी कि अगले 30 दिन, 30 दिन बहुत ही महत्वपूर्ण है दोस्तों झारखंड के लिए। और ऐसे में सवाल यह उठता है कि जब लगातार संक्रमण के केसेस जो हैं वो निकलकर सामने आ रहे हैं, सवाल यह भी उठ रहा है कि क्या ये जो 22 और 29 तारीख का लॉक, ये जो स्वास्थ्य सुरक्षा सप्ताह है, क्या इसमें इंक्रीमेंट सरकार कर सकती है? तो देखिए, दो तरीके के इस पे दृष्टिकोण हैं। पहले, पहली बात कि सरकार ने जो ये एक तरीके से सुरक्षा सप्ताह लॉन्च किया है, सरकार की मंशा क्या है? कोरोना संक्रमण के केसेस को रोकने के लिए लॉकडाउन का विकल्प पिछली बार भी सरकार ने आजमाया था, बहुत ज़्यादा हद तक इसमें फायदा देखने को नहीं मिला था। हाँ, ये जागरूकता पर आधारित था और जितना लोग जागरूक अपने आप से होंगे, मसलन मास्क का उपयोग करना, अगर दो व्यक्ति आमने सामने हैं और दोनों व्यक्ति मास्क पहनते हैं तो कोरोना संक्रमण न होने के प्रतिशत में काफ़ी जो है बढ़ोतरी होती है, मतलब कोरोना तब नहीं फैलेगा ऐसा माना जाता है। और डबल लेयर मास्क की वकालत डब्ल्यू एच ओ कर रहा है, तो सिंगल लेयर सिंगल मास्क पहनते हो, डबल मास्क पहनना शुरू कर दीजिए अपने अपने जगहों पर। दोस्तों, ऐसे में सवाल यह उठता है कि जब कल 5000 से ज़्यादा केसेस मिले संक्रमण के, और रांची का तो और बुरा हाल है, ऐसी स्थिति में जब सरकार सेना के तमाम अधिकारी पदाधिकारियों के साथ बैठक करके सेना के अस्पतालों का भी उपयोग करने की दिशा में आगे बढ़ रही है, ऐसे में सवाल यह उठता है कि अगर ये 5 का आंकड़ा और आगे बढ़ता है, पचपन सौ, छः हजार, सड़सठ सौ, सात हजार, ऐसी स्थिति में क्या यह 29 तारीख झारखंड की जनता मानकर चले कि 29 तारीख के बाद ये डेट इंक्रीज नहीं करेगा, या फिर झारखंड की जनता यह मान के चले कि ये तो शुरुआत हुई है इस सप्ताह की, हो सकता है कि ये जो है अर्धमासिक हो जाए आगे, और हो ये भी हो सकता है कि ये मासिक हो जाए।
There are so many questions और सवाल उठ रहे हैं। बहुत सारे लोग अफवाहों के मकड़जाल में भी फंसे हुए हैं। बहुत सारे लोग तो कह रहे हैं कि बहुत सारे चैनल वाले ये दिखा रहे हैं कि एक महीना रहेगा, ये दो महीना रहेगा। और मुझसे गुजारिश की कि Alltime Public India पर आप ये बताइए सही चीज़ इसमें क्या है। तो देखिए, सरकारी स्तर पर जो हमें रिपोर्ट मिल रही है कि यह सुरक्षा सप्ताह जो है, हो सकता है कि इसको समय के हिसाब से, क्योंकि हेमंत सरकार ने कहा था पहले कि जागरूक समय के हिसाब से जो है और कड़े सख्त फैसले लिए जा सकते हैं। तो अगर कोरोना केसेस में कमी नहीं आती है, अस्पतालों में बेड की स्थिति का यही हश्र रहता है, ऑक्सीजन का यही हश्र रहेगा, ऐसे हालात में पब्लिक को तैयार रहना चाहिए आगे और सख्त कदम उठाने के लिए सरकार सोच सकती है। और तब ये सख्ती किस तरीके की होगी आप इसको समझ सकते हैं। दूसरा चीज, सरकार ने अभी तक यह स्पष्ट नहीं किया है कि इस स्वास्थ्य सुरक्षा सप्ताह को आगे बढ़ाकर अर्धमासिक या मासिक करने की दिशा में वो बढ़ेंगे। तो सरकार अपने हिसाब से यहाँ पर काम कर रही है। आगे बढ़ने की संभावनाएं हालांकि उतनी ज़्यादा नहीं है, लेकिन अगर संक्रमण के केसेस नहीं रुकते हैं दोस्तों, और जिस तरीके से स्वास्थ्य विभाग के अनुमान के मुताबिक जो स्वास्थ्य विभाग आंकड़ा लगा रहा था उससे भी ज़्यादा केसेस आए, और अब एक नई चुनौती आप देख रहे हैं, डबलिंग रेट इकतीस पॉइंट समथिंग, यानी कि 31 दिनों में जब केसेस डबल हो जाएंगे तो ये 3 लाख से ऊपर हो जाएंगे। और तब ये देखना बेहतर हो, बहुत ज़रूरी होगा कि वैसी स्थिति में रिकवरी रेट Jharkhand की क्या होती है और पॉजिटिविटी रेट्स क्या होते हैं। अब मैं उसी बात पर आता हूं, आज हम फिर से वहीं आ गए हैं जहां जिस तरीके से हमने पहली लहर में लड़ाई लड़ी थी। और कुछ कहें तो चूंकि इस बार का वायरस जो है, बहुत सारे लोग कह रहे हैं कि इस बार क्यों आखिर मौतें ज़्यादा हो रही है। ओवरऑल अगर हम बात करें, वैक्सीन्स लेने वाले लोगों की मौतें कम हो रही है, और इसीलिए मैं आप सभी से गुजारिश करता हूं कि जो एलिजिबल हैं, बिना किसी भ्रम के, बिना किसी झिझक के वैक्सीन्स जरूर जाकर लीजिए दोस्तों, ये आपको मौत से बचा सकती है। संक्रमण से बचाने की गारंटी वैक्सीन नहीं देता, मैं फिर से एक बार आपको कह रहा हूं, वो हमारे अंदर एंटीबॉडी क्रिएट करेगा। कोरोना को अगर आना है बॉडी के अंदर तो वो आएगा, उससे आप बचाव करें, कर सकते हैं, तो मास्क और जो कोविड के प्रोटोकॉल्स हैं उसके सहारे, वरना सभी को कोरोना हो जाता। तो उन, उन चीज़ों पर मैं नहीं जाऊंगा, लेकिन यहाँ पर वैक्सीन्स जो है वो ज़रूर लगवाइए। और कुछ जगहों पर Jharkhand के अंदर भी एक दो जगह से रिपोर्ट आई है कि पहली डोज किसी और वैक्सीन की पड़ी थी और दूसरी डोज किसी और वैक्सीन की पड़ गई। तो आप इसमें सजग होइए और पूछिए, देखिए कि पहली डोज जो है कौन सी वैक्सीन की हमें पड़ रही है, दूसरी डोज हमें किस वैक्सीन की पड़ेगी, क्योंकि सिर्फ झारखंड ही नहीं, देश के अलग-अलग हिस्सों में कुछ सेंटर्स पे इस तरह की खबरें आ रही है, तो आपको सजग रहना बेहद ही जरूरी हो जाता है। और ऐसे समय में क्योंकि आने वाले दिनों में और भी वैक्सीन आएंगे, निजी अस्पतालों तक वैक्सीन जो है वो बिकने वाली है। और हालांकि शुरुआती तौर पे लग रहा था कोरोना की वैक्सीन सबको फ्री में दी जाएगी, लेकिन आप समझ सकते हैं कि वैक्सीन का भी एक अपना अर्थशास्त्र है और जो सरकार जनता के साथ जो है खिलवाड़, झूठे वादे कर सकती है, वो वैक्सीन अगर बेचवा दे तो फिर ये मुझे नहीं, इसमें कोई, मैं इस पे आश्चर्यचकित नहीं हूँ, मुझे लग रहा था शुरू से ही कि, लेकिन दोस्तों मैं आज आप लोगों की तरफ से सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया से पूछना चाहता हूं कि आखिर क्या कारण है कि आप केंद्र सरकार को कम रुपये में वैक्सीन दे रहे हैं और राज्यों को ज़्यादा रुपये में आप वैक्सीन देंगे जो आपने नई दरें तय की है, आखिर इसके पीछे क्या मंशा है? ऐसे में तो हमारा वैक्सीनेशन प्रोग्राम ही सफल नहीं हो पाएगा, क्योंकि आप जिस रफ्तार से अगर सरकारी संस्थाएं काम करेंगी, ऐसे में दो से तीन साल लग सकते हैं पूरे वैक्सीन्स लगाने में, फिर तो कोरोना के खिलाफ लड़ाई जो है वो और कमज़ोर होगी। दोस्तों मैं उम्मीद करूंगा कि इस बात को आप लोग आगे पहुंचाइएगा सत्ता और सिंहासन पर जो लोग बैठे हुए हैं, ताकि जल्द से जल्द जो है इसकी रेट जो है वो कम हो। अब आते हैं पुनः कि राज्य में इससे ज़्यादा जो है क्या हो सकता है। तो दोस्तों देखिए, अगर, अगर केसेस में कमी नहीं आती है तो फिर राज्य सरकार जो है अपने पास ऑप्शन चूंकि उसके पास खुले हैं, केंद्र की तरफ से कह दिया गया है कि राज्यों को जो करना है अपने हिसाब से करना है। केंद्र की मोदी सरकार ने पल्ला लॉकडाउन पर झाड़ लिया है और शायद यह पिछले बार का सबक भी है कि किस तरीके से मजदूर जब पैदल चल रहे थे तो कोस रहे थे सरकारों को, और उन, उस समय बिना तैयारी का कह सकते हैं। और क्योंकि कोरोना नया था तो मैं इस पर ज़्यादा दोषारोपण नहीं करना चाहूँगा, क्योंकि Alltime Public India समाधान की ओर आपको ले जाती है। सवाल यह उठता है कि क्या यह लॉकडाउन और आगे खींच सकता है? तो देखिए, अफवाह पर मत जाइए। अभी तक सरकार के किसी भी ऑफिशियल अधिकारी, पदाधिकारी या फिर सरकार के किसी भी मंत्री ने या मुख्यमंत्री ने ऐसे हिंट्स नहीं दिए हैं, लेकिन आपको तैयार हर चीज के लिए रहना पड़ेगा। बहुत बहुत शुक्रिया। जय हिंद, जय भारत, जोहार झारखंड, जय झारखंड।